नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी राष्ट्रीय हिंदी दिवस, जो कि 14 सितंबर को पूरे भारतवर्ष में बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपसे आग्रह है, निवेदन है कि आप इस वीडियो को अंत तक देखें और मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। hindi diwas का नारा, जन जन की भाषा है हिंदी, भारत की आशा है हिंदी। जन जन की भाषा है हिंदी, भारत की आशा है हिंदी। भारत की संविधान सभा ने देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी को 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास में भारत गणराज्य की आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया। तब से प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को hindi diwas मनाया जाता है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हिंदी भाषा को हमारी राजभाषा के रूप में स्थापित करवाने के लिए काका कालेलकर, मैथिली शरण गुप्त, हजारी प्रसाद द्विवेदी, महादेवी वर्मा, सेठ गोविंद दास आदि कई साहित्यकारों को साथ लेकर राजेंद्र सिन्हा ने अथक प्रयास किया। दुनिया भर में बोली जाने वाली सभी भाषाओं में हिंदी तीसरी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है। अपनी इसी विशिष्ट पहचान के कारण हिंदी एशिया की प्रतिनिधि भाषा कहलाती है। स्कूल, कॉलेज और कार्यालयों में इस दिन को बहुत ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। हिंदी वाद विवाद प्रतियोगिता, कविता पाठ, कहानी लेखन प्रतियोगिता, निबंध प्रतियोगिता, भाषण प्रतियोगिता आदि अनेक प्रकार के कार्यक्रम hindi diwas par आयोजित किए जाते हैं। hindi diwas का उद्देश्य हिंदी का प्रचार प्रसार करना और हर पीढ़ी के बीच इसको बढ़ावा देना है। आधिकारिक भाषा के रूप में हिंदी को अपनाने से यह साबित होता है कि लोग अपने जड़ों से जुड़े हैं और उसके महत्व को पहचान रहे हैं। hindi diwas का नारा, हिंदी हमारी शान है, देश का अभिमान है। हिंदी हमारी शान है, देश का अभिमान है। धन्यवाद। यदि मेरे वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching, keep learning.